हलो दोस्तो आपका स्वागत है मेरे चानल में दोस्तो आज मैं इस प्रोजेक्ट का आपको विजिट कराऊगा जो की एक जीम का प्रोजेक्ट है मैं पुछ दिन पहले ही इस प्रोजेक्ट को हंडरु किया है मेरे अपने आउनOR को यह ground floor और first floor है, first floor में ladies gym है और ground floor में jens gym है आज मैं इस video में आपको jens gym का visit कराऊंगा यह हो गया मेरा front elevation, जो कि outside में हम लोग pbc grass डाला हुआ है और यह हो गया main entrance, right side में जो आप देख रहे हैं ब्लेक clear का बार, यह monkey बार हम लोग लगाया है और उपर से इसको cover किया है पारा गोलक से और यह हो गया मेरा gym का main entrance, jens gym का जो कि SS frame with glass gate है, double panel का और यह right side में black जो देख रहे हैं mobile जैसा, यह security, gate का security है means इसमें fingerprint से ही आप इसको खोल सकते हैं और सब का इसमें access नहीं होता, जो जो इसमें feed किया हुआ होगा उसी का access होगा, तो चलिए मैं आपको gym के अंदर का interior design और इसका view दिखाता हूँ यह हो गया मेरे gym का अंदर का view इसमें floor में हम लोग road mark डाला हुआ है जो कि बहुत ही खूश्रत लग रहा है यह हो गया wall का design wall का design जितना सारा है इसमें हम लोग linear light यूज किया है यह हो गया gym का logo इस gym में gym के जितने सारे tools हैं इसमें available हैं क्योंकि यहां के जो shake है gym को बहुत ही ज्यादा importance समझता है रहा हूँ इसका back side में weight area weight area मतलब इसके अंदर आपको sour room bathroom जाकुजी sauna room pool pool restroom body check up room सब दिखेगा और यह entrance में हम लोग बहुत सारा security drawer रखा है इसमें security लगा हुआ है जब तक आप इसमें पीन जो fit करेंगे वह नहीं डालेंगे यह नहीं पुलेगा यह जब आता है कोई भी बंदा जीम करने के लिए center में बैठ करके अपना shoes और wallet wallet इसमें ही रखता है और हो गया यह selling light और gate में ही हम लोग एक curtain wall लगा हुआ है तो चलिए मैं आपको next part इसका दिखाता हूँ जीम का ही यह हो गया मेरा next part उदर कुछ अंधरा ज्यादा यह हो गया मेरा next part इसमें हम लोग जो selling light दिया वह सारा linear light है और ज्यादा तर आपको वाल में mirror ही दिखेगा यह उपर हो गया यह सारा linear light और CNC आपको छोटा-छोटा जो जीजाइन दिख रहा होगा से यह सेलिंग में वह CNC हम लोग लगा रहा है यह हो गया CNC का दिजाइन और वह आपको क्रोस वाला जो डिजाइन दिख रहा होगा वह PVC लोग एक सीट लगाया हुआ जो कि marble design मार्बॉर का व्यू दे रहा है और यह सामने वाल में LCD लगाया हुआ है जिसके बैक साइड में हम लोग brick design का वाल पेपर इंस्टोल किया हुआ है मेरे सामने जो बंदा है यह बंदा नेपाल का है इसको इस जीम में में आपको लेफ्ट साइड से दे चलता हूं इस जीम में जितने सारे फ्लोर का आप देख रहे हैं फ्लोर यह सारा रवर फ्लोर है जिसका थीकने 6 mm है और जितना मार्क देख रहे हैं यह सारा मेजरमेंट 1 मीटर टू 10 मीटर तक यह इपोक्सी पेंट है जिसका टेन यह का वायरेंटी है आप इंटांस से जुहीं इंटर करेंगे तो सबसे पहला जो आपको एलीविशन दिखेगा यह जिसमें चीम का लोगो भी है और सामने आपको दो डोर दिख रहा होगा एक रेस्टूर में जाने के लिए और एक वेट एरिया में जाने के लिए चोटा सा डेकोरी टेबल हम लोग लगा हुआ है कौफ पूरियन सीट से बनाए हुआ है और सब में एक एक मिरर है मिरर लाइट भी आम लोग नहीं किये हुए है और लेफ साइड में हो गया यह चेंजिंग रूम ज्रेस चेंज करने के लिए वरकाउट के बाद और यह होगा बात रूम के सामने आप देख रहे हैं दो जो रूम ह क्něषी सावर रूम सोना फूल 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 उड़ी नौर इसमें वा डिवी रहता है किसमें माइनिस डिग्री में वाट रहता है और बोली के लिए बहूत फायदा होता जब अगर बोली को कूल करना हो इसमें जाके इंज्टै करते हैं अबल्य gradu थे और यह हो गया फूल हो बोड़ी को हीट करने के लिए अगर बोड़ी में वेस्ट पसीना जो होता है यह आपको निकालना हो तो इस सोना रूम में टेंपरेचर वाइज इसको फीट किया जाता है और इसमें जाके बैठने के बाद आपका पसीना जितना सारा बोड़ी में वो निकलेगा उसके बाद सावर ले सकते हैं यह भी बहुत ही फायदामन होता है बोडी के लिए और यह दो हो गया सावर रूम जिसमें हम लोग जो फ्रंट वाला वाल है आप देख रहे होंगे यह रॉक डिजाइन का टाइल हम लोग यूज किया हुआ है और इसमें सावर जो है रेन सावर है 30 बाई 30 क और एक सावर रूम है जिसका साइज है वन मीटर बाई वन मीटर यह सामने आपको ग्रेकलर का डोर दिख रहा होगा और यह होगा लेफ्ट साइड में जाकुजी जो अभी अंडर प्रोसेस है नेक्स्ट वीडियो में जाकुजी का भी विजित कराऊंगा यह होगा मेरा सारे आपको टाइल्स दिख रहा है यह सेरामिक नहीं है यह सारा पोर्टलीन है जिसका साइज है वन सिक्स्टी बाई सिस्टी है यह बड़ा टाइल है सारा मैगनेटिक कलर का है यह हो गया मेरा ग्राउंड फ्लोर का वेट इरिया इसके साइड में जो रेस्ट रूम रुक बनाया है यह बोडी चेक अफ होता है इसमें अगर आप वर्क आउट करते करते हैं आपका बीपी लो या हाई हो गया या फिर आपका हर्ड भी तेज हो गया यहां पर आपके चेक कर सकते हैं इसमें सारा मसीन है इसीजी मसीन पीम सीन वेड मसीन आपको डिकम शेख करते हैं सब तो यह हो गया मेरा ग्राउंड फ्लॉर का यहां मैंस के बनाया हुआ है नेक्स्ट वीडियो में मापको लेडि जीम का विजिट पराऊंगा दोस्तों अ सब्सक्राइब जरूर करना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नया एक्स्पिरेंस के साथ तक लिए